हमने अपने चैनल पर जितने भी टीवी रिव्यूज वागरा कह रहे ना वह वही बेसिक टीवी जैसे एमाई का टीवी करा था उसके बाद आई फैलकन करा भी रीसेंटली वहीं 60 हो गया क्योंकि प्लेस्टेशन वाइए एक्स बॉक्स है इवन आप पीसी करो हाई रिफ्रेश्ट गेमिंग तो हमारे पास अच्छा सरजी में चलता हूं बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई- मेता है रीमोट्र पता है और आप अहरा पान एक फ्रिक्स्ट रोलि यहजा है वतंतना साथ-म only रिफ्रेश्टे तर द्श्रीम में विगता है और ठी यह आयुसरिक्स के अन धर मिल जागा तो उस तब लटका सकते हो तो भाई यहां पर टीवी सेट करने के बाद कुछ ऐसी लुक देगा एकदम लगता भाई प्रीमियम क्योंकि बैजल लेसर डिजाइन है और इस टीवी का सर्प्राइजिंग पार्ट जो इसकी प्राइजिंग है 55,000 पर लॉंच होगा 55,000 में 4K HDR गेमिंग टीवी और जो इसक 55,000 का प्राइस पॉंट है यह लॉंच प्राइस है इसके उपर ओफर्स वगेरा भी होंगे कार्ड ओफर्स बैंक ओफर्स होते हैं डेफिनेटली उससे कम में भी आप ले पाओगे एक्जक्ट इंफर्मेशन नीए इसलिए मैं कुछ बोलना नहीं चाहता तो यहां पर भार अगर इसके उपर लगाँगे तो वह यह सपोर्ट करेगा और एक तो पॉंट वान तो यह गेमिंग कंसोल आप लगाँगे तो इसके अंदर वन ट्वेंटी हट्स लेना है जो भी है वह सार आपको गेमिंग वाले पार्ड मताऊंगा तो फॉर के आउट पूर्पूर्ट ल मिल जाता है तो यहार देखो चेदो के मामले में पर कोई disappointment नीए अब यहां पर थोड़ी तकनी की बातचीत भी कर लेते हैं इसके अंदर मिलता हमारे को क्वाड कोर प्रोसेसर जो मारा A55 X4 है और यहां पर डूल कोर का जीपी मिल जागा G31 X2 एंड इसके अंदर मारे को दो AWS वगरा connect करने हो तो आप on the go इस TV से कर सकते हो और इसकी specification के साथ थोड़ी सी performance की बात कर लेते हैं इसका UI है वो मेरे को smooth लगा थोड़ा बहुत जिटर आपको मिलेगा जैसे fast movement करते हो है application open close करते हो थोड़ा बहुत lag करता है लेकिन ऐसी कोई दिक्कत आएगी ने आपको और और नीचे continue watching है popular TV shows thriller drama अलग अलग genre यहाँ पर शो करता है उसके लावा उपर categories हमारे को यहाँ पर मिल जाती है then apps आ जाएंगी उसके बाद library यहाँ पर मिल जाती है और उपर यहाँ पको screen saver option मिल जाते है input wi-fi picture accessibility और setting option यहाँ पर मिल जाएगा setting के अंदर भी वही सारी settings है ज स्मूद एक्स्पीनेस निया वायर लेसली ठीक कास्ट हो जाता है और यहाँ इसका रिमोट कुछ इस तरीके मिल जाता है बड़ा अच्छा खासा बड़ा रिमोट है और दुनिया भर के बटन के साथ आता है और नीचे hotkeys भी मिल जाते है नेट्लिक्स प्राइम वीडियो य मैं एक पर आपको वाद सुनवाता हूं अब यह वीडियो में स्पीकर कितना में सुनवाने को वह एक्चल आउटपुट आप तक नहीं पहुंचता है लेकिन आपको मुह से बताऊंगा उटपुट भाइस तीवी के अंदर बेस है बेस फील होता है वह थंप जो हमारे को सा साउंड क्वालिटी के मामले में बाही जबर्दस लएक अकर आप गेमिंग करने वाले उसके उपर बैठ के तो वाई गेमिंग में स्वात तो दिदेता है कमरे में आवाज आती है जबर्दस और जैसे कि साउंड के थोड़े बाद आप्शन आपको दिखा तो यहां पर इक चीज मैंने शुट करी वर्चुलाइज करते है तो एक्च्व स्राउंड वाली फील होती है यूजलिए टीवी में नहीं पता लगता बेस एनांसर मिलता है अपने असाफसे बेस मैनेज कर सकते हो और थंप तो भाई फील होता है डालोग एनांसर मिलता है डेफिनेशन म प्रोसेसिंग है एडवांस सेटिंग में अलग अलग अप्शन यहां पर हमारे को मिल जागे बैलन्स का वॉल्यूम कंट्रोल वह आप अपने सामने देखी सकते हो यह टीवी डॉल्बी ऑडियो को भी सपोर्ट करता तो डॉल्बी ऑडियो वाला कॉंटेंट आप देखोगे तो फुल और बढ़ी आउट्पुट आप ले सकते हैं क्योंकि इसके बाद आपकी क्यूए डिया अपकी इस से उपर आपकी ओलेड वगर आप जिसको बोलतो वह फ पीक ब्राइटनेस यहां पर 6,000 इस तु वन का कॉंट्रास रेशियो यहांनी कि ब्लैक्स वगरा अच्छे दिखाई देते हैं और यहां पर व्यूइंगल भी बढ़ी हैं कलर शिफिटिंग मा करें निया और इस टीवी में एच्डियार 10 प्लस का भी सपोर्ट और यहां प या फिर हमारी वीडियो देखते हो आपको कलर्स बढ़िया दिखाई देंगे और यह टीवी मेंसी के सपोर्ट के साथ आता है तो मोशन स्मूधनिंग अगर आपको करने हो अगर आपको स्पोर्ट्स वगरा देख रहे हो या फिर कोई मूवी देख आपको 60 फ्रेम रेट व यहां पर हमने यूट्यूब चलागे देखा ओटी एप्स एमाजन प्राइम नेट्फ्लिक्स वगरा चलागे देखे यूट्यूब पर 4K 60 HDR का सपोर्ट यहां पर मिलता है और बैस पार्ट लगा मुझे इसकी डिस्प्ले का वाइस के बैजल इतने पतले बैजल है एक तम और अच्छा लगता दिखने में बाई प्राइम वीडियों ने चलागे देखा इसकी ओस पर 4K Ultra HD का सपोर्ट मिलता है और यहां पर HDR कॉंटेंट भी देखते है ना तो इसकी अच्छी ब्राइटनस होने की वैसे तो HDR कॉंटेंट डल नहीं लगता एंड में चीज है तो डि इसके अच्छी ब्राइटनस के उप्शन मिलता है कलर साच्छी चेंज कर सकते हो अपने हैंडवान सेटिंग अंदर आप जाओगे तो ब्राइटनस कलर क्लर शेंट वाला सीन वह यही है जिसके अंदर यह मोशन ब्लर को बिल्कू रिद्यूस कर देता और अच्छा चले जिए तो गेमिंग को कैसा बूल सकते हैं गेमिंग वाला तो टीवी है आपने शाइड नूटिस कर लेगा डिस्प्लेट्स वाले पार्ट में मैंने 120 जिकर नहीं करा क्योंकि ए टीवी एक्चॉल 120 हट्स नहीं है मैंने थमनेल में इसलिए 120 हट्स के उपर स्टार बना यह जो 120 हट्स वाला सीन है इनका यह गेम एक्सेलिटर है जिसके अदर होना ने लेटेस्ट अपनी डीलजी टेकनोलोजी का यूज कर रहा है डूल लाइन गेट जिसकी वैसे इसकी डिस्प्ले का फ्रेम रेट बूस्ट हो जाता है लेटेंसी कम हो जाती है और वह आपको 120 ह सब्सक्राइब करता है अगर आपको डिवाइस करोगे बट अक्चुल नहीं होता तो यह सॉफ्वेर बेस टेकनोलोजी है अल्गरिदम बेस भी आप कह सकते हो लेकिन एक चीज मापको बता हो जब यह 60 एट से 120 एट पर शिफ्ट होता ना तो फील वैसी आती है जैसे 120 एट पर शिफ्ट करते तो आटोमाटिकली उपर रेजोलुशन चेंज हो जाता है और वैसे 55 इंजिस के टीवी से जितनी दूर बैटके हम गेम खेलते हैं उसमें 1440 भी पता नहीं चलता मैंने इसके उपर गेमिंग कर गे दे कि मेरे को पता नहीं चला और यहां पर PS5 पर गेम मास्टर करके option मिल जाता है नीचे गेम मास्टर option को जैसी आप टॉगल करोगे तो आपके ब्लाक्स बगरा बूस्ट हो जाते हैं और पूरे टीवी की जो सेटिंग्स है वो गेमिंग वाली ही हो जाती है फिर चाहे वो मोशन डिदक्शन हो जो में आपको बता रहा था साउंड हो गया या इवन कलर प्रोफाइल होगी तो पूरे एकदम वाली वाइब में चला जाता है और यहां पर टीवी पर कनेट करके अगर यह वाला बटन होल्ड करके रखते है तो यहां पर हमारे को गेमिंग वाले option मिल जाते है जैसे यहां पर HGIG mode मिल जागा है इसकी फिलफॉर में HDR gaming interest group तो यह HDR mode पर ही on होता है उसके लावा स्टेटस बार मिल जाता है स्टेटस बार जैसी ऑन करते है यह अभी 1440 पी भी है इसलिए 120 fps शो कर रहा है और यह टीवी भाई AMD FreeSync के साथ भी आता है तो यहां पर नीचे मारे को बूस्ट को उप्शन मिल जाता है करेंगे तो हमारी screen tearing reduce हो जाती है और gaming में आता फुल मजा उसके बाद टूल बॉक्स मिल जाता है इसके अंदर आप aiming add-on कर सकते हो एम बन के आच हो का स्क्रीन पर देख सकते हो और उसके शेप आप चेंज कर लो color change कर लो उसका size चेंज कर लो यह आपके fps game में काफी काम आ ज मतला 50-60 fps वाली feeling मिल जी एंट साथ पर हमने asphalt 8 भी चला के देख वो भी बढ़िया चल गया था तो जो android tv वाले game सा वो भी आप खेल सकते हो या emulator बगर डालके को पुराने console वाले game कहल लो आप इस पर आराम से खेल सकते हो तो यहें पर conclusion की बात कर लेता है यह जो tv 55,000 पर ल मिलेंगे 43 इंचीज मिल जागा 39,000 के price point पे और 15 इंचीज मिल जागा 47,000 के price point पे लेकिन जो 120 वाला सीन है यह सिर्फ और 55 इंचीज वाले के साथ है इसलिए हमने सिर्फ gaming वाला review किया है तो अगर इसके price point के सबसे सको conclude करें तो वाई मेरे को कोई दिक्कत ने लेगी देख तो display बढ़ी है display color gamut अच्छा है यहाँ पर brightness अच्छी मिल जाती है HDR का mode मिलता है उसके लावा gaming के इतने features है 120 fps वाला भी सीन है जिसकी वेसे जो gaming का experience हो काफी स्मूध हो जाता है और सबसे बड़ा highlight इसके speakers मेरे को बहुत सही लगे तो यह जो टीवी है टोटली gamers के लिए बन नहीं करेगा और 55,000 के बाद definitely के ओपर कोई bank offer या और कोई discount भी आ सकते हैं जो आपको launch में लिंक में दे दूँगा description में कैसा लगा आपको TV आप मेरे को comment section बताना पसंद आई वीडियो तो like मार सकते हो पहली बार आया तो subscribe और अगर कोई suggestion query feedback वो भी comment section में लिख सकते हो मिलत